हाँ हाँ अभी मेरे पास तो ABS है और मुझे कुछ नहीं हो सकता आपके साथ भी ऐसा हो सकता है अगर आप राइट तरीके से ABS यूज नहीं करो तो तो नमस्त दोस्तो और वेलकम टो माई चैनल आज इस वूडियो में आपको बताऊंगा कि ABS को राइट तरीके से कैसे यूज किया जाए अगर आपने सुना है कि ABS लाइट बचाता है तो यस ये चीज आपने सही सुना है ABS लाइट बचाता है पर उसको यूज करने का एक सही तरीका है आपको ये सुनके काफी अच्छा लगेगा कि गवर्मेंट के न्यू रूल के इसाब से गवर्मेंट ना ये mandatory किया है कि 150 और उसके अबाओ के जितने भी बाइक से उसमें ABS होना चाहिए लेकिन ABS अगर आपने सही तरीके से यूज नहीं किया तो आपका accident हो सकता है और आपको चोट लग सकती है मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले बताता हूँ कि ABS एक्चुली होता क्या है ABS देखने से पहले हमको ये brake देखना पड़ेगा इसका जब मैं बाइक चलाता हूँ और बाइक चलाते हुए मुझे बाइक को जब रुकाना होता है तो मैं इसका front brake प्रेस करता हूँ जो कि यहाँ पर है front brake जैसे ही मैंने प्रेस किया वैसे ही जो है वो इसके brake pads होते है जो इस rotor को पकड़ते है और जिसके वज़े से जब ज्यादा है लेकिन अपने बहुत जोर से प्रेस किया तो उसके वज़े से यह होगा कि आपका जो front wheel है वो लॉक हो जाएगा और front wheel लॉक हो जाने के वज़े से आपका bike जो है वो सीधा नहीं जाएगा skid होगा skid होगा तो आपका bike balance खराब होके आप गिर सकते हो चोड़ेगा पकड़ेगा चोड़ेगा इस तरीके से इसको बोलते हैं पल्पटेटिंग सम्थिंग और ऐसा होने के वज़े से आपका वील स्खीड नहीं होगा जगे से है ये बाद तो आपने सुना होगा लेकिन कुछ रिजन के वज़े से एबिस को बंद भी करना पड़ता है अगर आप यह रिजन जाना चाहते हो तो मेरे साथ एंड तक बने रही है एबिस का फुल फर में एंटि लोक ब्रेकिंग सिस्टम और यह आपके बाइक में है कि नहीं दो केबल आता है यह दो केबल और यहाँ पे जो है वो AWS का Sensor है कुछ-कुछ बाइक में अब इस का Sensor आता है लेकिन AWS नहीं होता है तो तो आपको ये चीज़ देखना पड़ेगा, मेरे पास Dominar है, और Dominar में Dual Channel ABS है, Dual Channel ABS यानि कि आगे भी ABS है और पीछे यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर भी ABS है, तो कार में जो है वो 4 Channel का भी ABS आता है, 4 Channel ABS जिसको बोलते हैं, जिसमें 2 आगे होगे, 2 पीछे होगे, या फ पॉइंट भी है, जो मैं आपको बताना चाहूंगा, कि जब भी आप बाइक चला रहा हो, slow speed में तो ABS काम नहीं करता, आप लोगों मैं से बहुत सारे लोग मुझे ये पुछेंगे, कि सर ABS slow speed में काम नहीं करता, उसका reason क्या है, तो उसका reason मैं आपको बोलूँगा, कि जब आप slow speed में होते हो, mostly 20 km per hour से less speed में जब आप रहोगे, तो ABS काम नहीं करता, उसका reason भी जो है, मैं आपको बताता हूँ, क्या है, कि for example 20 km का speed है, और आपने brake press किया, तो आप जितने भी जोर से brake press करोगे, आपका bike जो है, वो instant रुख जाएगा, और वैसे situation में, आपका ABS sensor जो है वो यह detect नहीं कर पाएगा, कि wheel lock हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और इसके वज़े से low speed में ABS काम नहीं करता, साथी में एक चीज़ में आपको पता देता हूँ, कि यह ABS active कैसे करना है, mostly मेरे पास bike है, और bike के अंदर आप देखते हो, कि यहाँ पर ABS का sign होता है, यह ABS का sign है, इस kilometers per hour से ज़्यादा, जब आप speed में bike चलाओगे, तो ABS on हो जाएगा, दिख रहा है, ABS जब on हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका जो ABS का line है, ABS का light चला जाएगा, इसका मतलब आपका ABS चालू है, और ABS सही तरीके से काम कर रहा है, अगर आपके bike या car में ABS है, और आपको सही तरी का बताता हूँ कि ABS यूज करने के लिए सही तरीका कौन सा है, नॉर्माली जब आप bike चला रहा हो, तो आपको ABS वाले bikes जो है, वो normal तरीके से यूज करने है, और जब आपको braking करना है, तो आपको brakes जोर से प्रेस करने पड़ेंगे, जैसे आपने यहाँ पर देखा, तो आप जोर से brake प्रेस करोंगे, तभी ABS काम करेगा, अगर आप जोर से brake प्रेस नहीं करोगे, तो ABS काम नहीं करेगा, उसका reason जो है, वो यह है, कि आपका wheel जो है, वो lock होने वाला चीज ABS detect करता है, और एक और चीज में आप लोगों को बता दू, ABS जो है, वो wheel lock होने से बचाएगा, आपको balancing करने में कोई भी help नहीं करेगा, तो अगर किसी reason के वज़े से आपका bike का balance खराब हुआ, तो आप गिरोगे, उसमें ABS आपका कोई help नहीं करेगा, बहुत सारे लोगों को यह चीज पता नहीं होता है, और जिसके वज़े से वो लोग ABS होने के बावजूद भी गिरत है, अब कुछ लोग यह चीज नहीं जानते हैं, और कुछ लोग turning के टाइम पर जोर से hard breaking करते हैं, और सोचते हैं कि ABS मुझे बचा लेगा, लेकिन ऐसा नहीं है, ABS अगर आप turning के टाइम पर use करोगे, तो mostly turning के टाइम पर आपका speed क्या होता है, slow, और अगर आपका speed slow होगा, तो टाइम पर ABS detect नहीं कर पाएगा कि आपका wheel lock होने वाला है कि नहीं, और अगर उसने detect भी किया, तब तक आपका bike जो है, वो grip या, जो grip होता है, वो सबसे important होता है, जो grip है, रस्ते के उपर वो छोड़ देगा, और आपका bike skid हो सकता है, तो जबी भी आप turning लेने जा रहे तो आपका bike रुकेगा, नहीं, skid होगा, यह चीज मैं आपको already एक और बात वीडियो में बता चुका हूँ, और दूसरा एक चीज और है कि grip जो है, वो सबसे जादा important है, दोस्तों, जबी भी आप ABS या जबी आपका bike को, या car को भी जबी आप brake press करने वाले हो, तो grip बहुत important है, देख रहा है, यहाँ पर आपको tire है, और यहाँ पर नीचे यह surface contact है, यहाँ पर आप देख रहे हो, अगर यह surface सही तरीके से contact नहीं हुआ, तो आपका bike skid हो सकता है, आप गिर सकते हो, आपको चोट लग सकती है, तो जबी like कुछ-कुछ अलग-अलग तरीके की चीज रहती है, अलग-अलग तरीके के road रहते है, for example, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है, कि यहाँ पर बजरी बहुत जादा है, और यहाँ पर मेरे bike में ABS होने के बावजुद भी, अगर मैं brake जोर से press करूँगा, तो मेरा bike skid हो सकता है, दूसरा कभी-कभी पानी के अंदर like जैसे weight surface होगा, बारिश हुआ रहेगा, या गीला surface होगा, वहाँ पर आप brake press करने का कोशिश करोगे, वहाँ पर भी जो है, वहाँ आपका wheel skid हो सकता है, उसका reason है, ABS सही तरीके से काम कर रहा है, ABS का कोई problem नहीं है, वह आपका wheel lock नहीं होने दे रहा है, लेकिन आपका जो tire ह वो grip नहीं कर पा रहा, तो उसके वज़े से भी problem हो सकता है, off-roading जो है, वहाँ पर भी आपको ABS जो है, वो थोड़ा सा problem create कर सकता है, और yes दोस्तो, off-roading ही एक ऐसा जगा है, जहाँ पर आपको ABS off करने का ज़रूत होता है, उसका भी एक reason है, कि for example, आप bike चला रहा है हो में से, और वहाँ पर कभी-कभी ऐसा होता है, कि जबी आपका ABS काम नहीं करेगा, और wheel जो है, वो lock हो जाएगा, जिसके वज़े से रस्ते में काफी ज़्यादा मटी होगी, जो आपके tire को पकड़ लेगी, और instant braking के लिए ये चीज़ काफी ज़्यादा important है, कि आपका bike जो ह है, वो lock हो जाए, wheel और wheel lock हो जाने के वज़े से, वो ज़्यादा मटी अपने साथ गीसे, और उसके वज़े से आपका tire जो है, वहीं पर अटक जाए, और mostly ABS, off-roading के time पे, पीछे का वो जो होता है, वो off-roading के time पे, mostly riders जो है, वो पीछे का brake use करते है, so दोस्तों, thank you so much for watching, I hope आप कोई वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आया है, तो please do like it, नए हो तो मेरी चैनल पर subscribe कर देना, और be safe, ride safe, good luck and God bless, bye-bye. झाल